Hi friend, I D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सत्रह और अट्ठारह के दोनों शिफ्ट में, ठीक है, पूछे गए समास से क्वेश्चन देखेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, रक्त रंजित शब्द में कौन सा समास है? तो रक्त रंजित में कौन सा समास होगा? तो देखिए, रक्त रंजित का जब समास विग्रह करेंगे तो क्या होगा? रक्त से रंजित। क्या हो जाएगा? रक्त से रंजित। तो बीच में क्या आएगा? विभक्ति आ जाए, कर्ता ने कर्म को करण से। तो जहाँ पर भी विभक्तियों का लोप होता है वहाँ क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। क्या होता है वहाँ पर? तत्पुरुष समास होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका डी वाला सही हो जाएगा। देखिए, समास जो होते हैं छह प्रकार के होते हैं। समास कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के होते हैं। और छहों को इसी वीडियो में हम समझेंगे, ठीक है। और कौन छह होते हैं वीडियो के लास्ट में आपको बता दिए हैं। और इससे जितने भी क्वेश्चन हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं, सबको डिस्कस कर दिया जाएगा, ठीक है। देखिए, जैसे द्वंद्व समास होता है, इसमें क्या होते हैं? द्वंद्व समास से पूछता है परिभाषा, ठीक है। यानी इसके जो दोनों पद होते हैं, यानी प्रथम पद और द्वितीय पद, यानी प्रथम पद को ही वो क्या कहते हैं? प्रथम पद को ही पूर्व पद कहते हैं और द्वितीय पद को उत्तर पद कहते हैं। तो जिसका दोनों पद क्या हो, प्रधान हो, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। द्विगु पद, द्विगु समास क्या होता है? ठीक है, जिसका पहला पद क्या हो, संख्यावाची हो, उसे द्विगु समास कहते हैं। अव्ययीभाव समास में पहला पद क्या होता है? अव्यय होता है, ठीक है, या पहला पद प्रधान भी होता है। अगला क्वेश्चन है कि आराम कुर्सी, तो आराम कुर्सी में कौन सा समास होगा? तो आराम कुर्सी मतलब क्या हो जाएगा? आराम, ठीक है, क्या हो जाएगा? आराम के लिए कुर्सी। क्या हो जाएगा? आराम के लिए। तो के लिए आ जाता है, कर्ता ने कर्म को करण, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ठीक है, आपादान से अलग, तो के लिए आ रहा है। तो यहाँ पर विभक्ति का लोप जहाँ होता है वहाँ बताएं क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसका डी वाला सही हो जाएगा। कौन सा होगा? डी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। और कर्मधारय क्या होता है? विशेषण विशेष, जिसमें विशेषण विशेष से संबंधित होता है वो कर्मधारय समास होता है। अगला क्वेश्चन है, देखिए पूछा था कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में सही समास विग्रह नहीं हुआ है? तो देखिए, यज्ञशाला, यज्ञ के लिए शाला, अब के लिए आ गया, ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा, यानी ये सही है। वेद पुराण, देखिए योजक चिन्ह आ गया और बीच में और आ जाएगा, इसका क्या हो जाएगा? वेद और पुराण। यहाँ पर पूछे कौन सा समास होगा तो द्वंद्व समास हो जाएगा। नौ निधि, यानी नौ प्रकार की निधि है, यहाँ पर देखिए नौ आ गया, तो संख्यावाची जहाँ पर होता है वहाँ पर द्विगु समास होता है। अब देह लता, देह रूपी लता रूपी देह दिया, यहाँ गलत हो गया, यहीं पे इसका जो समास विग्रह गलत है। ये क्या होना चाहिए? देह रूपी लता होना चाहिए, लता के जगह देह होना चाहिए और देह के जगह पर लता होना चाहिए। यानी अगर ये देह रूपी लता होता तब सही होता, इसलिए क्या हो जाए गलत। यहीं आपको पूछा था कि कौन सा समास विग्रह नहीं हुआ सही, ठीक है, तो कौन सा होगा? डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अव्ययीभाव समास के उदाहरण हैं? तो अव्ययीभाव समास का पहला पद क्या होता है? अव्यय होता है, ठीक है, क्या होता है? अव्यय होता है। ऐसे कर सकते हैं कि उपसर्ग होता है, क्या होता है? उपसर्ग लगा होता है। तो जैसे भरपूर में, ठीक है, भरपूर में क्या हो जाएगा?
पहला पद देखिए जो भर है क्या है, अव्यय हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर अव्ययीभाव समास हो जाएगा। सप्ताह में देखिए सात सात दिन होते, सप्ताह में संख्यावाची है तो क्या होगा, द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, द्विगु समास। तो कौन सा होगा, डी वाला सही हो जाएगा। देखिए इससे संबंधित समास से संबंधित जितने भी क्वेश्चन होते हैं आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे है समासिक पद को तोड़ना कहलाता है, तो समासिक पद को तोड़ना क्या कहलाता है, समास विग्रह कहलाता है। क्या कहलाता है, समास विग्रह कहलाता है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा। देखिए जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे हिंदी के, हमने जो पिछले बार एग्जाम से पहले जो हिंदी का क्वेश्चन पढ़ाए थे उसमें से हूबहू क्वेश्चन लड़े हैं। तो अगर आप कम समय में ज़्यादा तैयारी करना चाह रहे हैं तो प्ले लिस्ट से वो हिंदी के सारे वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और reasoning के भी देख लीजिएगा, जीएस का भी और मैथ का भी। प्ले लिस्ट से वो पुराना वाला वीडियो देख लेंगे तब भी आपका बेहतरीन तैयारी हो जाएगा। और सुबह में देखिए, सुबह में सात बजे, सात सुबह में सात बजे आपका हिंदी, आठ बजे reasoning डेली क्लास चल ही रहा है। अगला क्वेश्चन है कि देखिए हर रोज, हर रोज में कौन सा समास होगा, तो देखिए रोज से पहले का आया हर आया, ये अव्यय शब्द होता है, तो यहाँ पे कौन सा समास हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए आ गया आजीवन, आजीवन में आ जा रहा है, अव्यय शब्द आ जा रहा है, तो कौन सा समास हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। ये भी ध्यान रखना अव्ययीभाव समास में, ठीक है। ऐसे भी पूछता है इसका परिभाषा, तो देखिए समास विग्रह करते हैं तो दो पद होता है, एक पहला होता है एक दूसरा पद होता है, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड। पहले पद को, ठीक है, ये पूर्व पद कहते हैं, पूर्व पद कहते हैं, और दूसरे पद को उत्तर पद कहते हैं। क्या कहते हैं, उत्तर पद। तो जिस समास का पूर्व पद यानी पहला पद क्या हो, पहला पद कहे चाहे पूर्व पद कहे, क्या हो, अव्यय हो, क्या हो, अव्यय हो, ठीक है, क्या हो, अव्यय हो और प्रधान भी हो, ठीक है, और प्रधान मतलब मुख्य हो, ठीक है, वो क्या कहलाता है, अव्ययीभाव समास कहलाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अभी सारे समास के पास के बारे में आपको डिस्कस हो जाएगा। जिस समास में पूर्व पद अव्यय हो, कह रहा पूर्व पद यानी पहला पद अव्यय, अभी समझाए हैं कि जिस समास में पूर्व पद यानी पहला पद क्या हो, अव्यय हो, उसे क्या कहते हैं, अव्ययीभाव समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भर पेट, देखिए पेट के पहले क्या लगा हुआ, भर लगा हुआ है, तो कौन सा समास हो जाएगा, भर पेट में अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए यहीं आपको बताए थे यथाशक्ति, ठीक है, यथाशक्ति यानी शक्ति के अनुसार, यथा आ गया है तो क्या हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भीष्म पितामह ने, भीष्म पितामह ने आजीवन शादी न करने का प्रण लिया, रेखांकित शब्द का समास होगा। तो आजीवन में क्या होगा, जीवन के पहले आ आया है तो आ क्या होता है, अव्यय शब्द होता है, तो अव्ययीभाव समास हो जाएगा। देखिए जितने भी क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है यथाशक्ति, अभी बताएं यथाशक्ति में अव्ययीभाव समास होता है। अगला क्वेश्चन है कि रसोई घर में कौन सा समास है, तो रसोई घर, रसोई के लिए घर, ठीक है, रसोई घर में क्या हो जाएगा, रसोई के लिए घर, क्या हो जाएगा, रसोई ठीक है, रसोई के लिए घर। अब के लिए आ गया तो देखिए यहाँ पर के लिए आ गया तो विभक्ति हो गया। तो जहाँ पर भी विभक्ति होता है वहाँ पे कौन सा समास होता है? वहाँ पर तत्पुरुष समास होता है। कौन सा होता है? तत्पुरुष समास। कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि समास विग्रह और उनके भेद की जानकारी दे रहे प्रस्तुत वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति की के लिए सही विकल्प का चयन करें। देशभक्ति, तो देशभक्ति का समास विग्रह क्या होगा? देश के लिए भक्ति, ठीक है, तो क्या होगा? देश के लिए भक्ति हो जाएगा। क्या हो जाएगा? देश के लिए भक्ति। अकेले आ गया तो कौन सा कारक होगा? संप्रदान कारक हो जाएगा। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो संप्रदान हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि समास के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? आपको बताना इसमें से कौन सा कथन गलत है। तो कह रहा बहुव्रीहि समास में दोनों पद गौण होते हैं। देखिए जो बहुव्रीहि समास होता है इसके दोनों पद का एक दोनों पद क्या होते हैं? गौण होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं? गौण होते हैं, ठीक है, ये सही है, ठीक है, इसका तीसरा अर्थ निकलता है, ध्यान रखिएगा बहुव्रीहि समास के दोनों पद गौण होते हैं। अव्यय अव्यय में पूर्व पद प्रधान होता है और समास पद अव्यय होता है। ये पढ़े ही हैं कि अव्यय में क्या होता है, पूर्व पद क्या होता है, प्रधानता होती है। अगला क्वेश्चन है तत्पुरुष, देखिए अगला ऑप्शन है तत्पुरुष समास में अंतिम पद गौण होता है। यही क्या है आपका गलत दिया, यही क्या दिया हुआ सी वाला गलत दिया। तत्पुरुष समास में अंतिम पद जो होता है यानी उत्तर पद, अंतिम पद को हम क्या बोलते हैं? उत्तर पद बोलते हैं। ये गौड़ गौड़ नहीं होता बल्कि प्रधान होता है, ध्यान दीजिएगा ये क्या होता है, गौड़ नहीं होता बल्कि प्रधान होता है, इसलिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए कह रहा प्रेम सागर शब्द में कौन सा समास है? तो क्या हो जाएगा प्रेम सागर का अगर समास विग्रह करेंगे क्या हो जाएगा? प्रेम का सागर, क्या हो जाएगा? प्रेम का सागर। तो बीच में आ गया कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग, ठीक है, तो जहाँ पर विभक्ति आ जाए तो वहाँ पर कौन सा होता है? तत्पुरुष समास होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि नीति निपुण, ठीक है, शब्द में कौन सा समास है? तो नीति निपुण का जब समास विग्रह करेंगे तो नीति में निपुण, ठीक है, तो बीच में में आ जाएगा, ठीक है, तो ये विभक्ति में आता है और क्या हो जाएगा यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सत्याग्रह, सत्याग्रह शब्द में कौन सा समास है? तो सत्याग्रह का समास विग्रह करेंगे क्या होगा? सत्य के लिए आग्रह, क्या हो जाएगा बीच में? सत्य के लिए आग्रह, तो के लिए आ जाएगा तो विभक्ति हो जाएगा, तो विभक्ति का लोप जिसमें होता कौन सा समास हो जाता है? तत्पुरुष समास हो जाता है। अगला क्वेश्चन है देशभक्ति, ये तो पढ़ ही चुके हैं, यही क्वेश्चन देखिए इसके पहले भी हमने ये क्वेश्चन पढ़ाया था, और सेम क्वेश्चन आया देश के लिए भक्ति, क्या होगा? देशभक्ति का समास विग्रह देश के लिए भक्ति, क्या हो जाएगा इसका? देशभक्ति का देश के लिए भक्ति यानी तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष हो, वहाँ किस प्रकार का समास होता है? तो ये देखिए परिभाषा भी याद करते रहिएगा, ठीक है। अच्छा एक चीज़ आपको बताना भूल गए, जो समास होता है छह प्रकार के होते हैं, अभी आपको बता देंगे कौन से छह समास होते हैं, ठीक है। तो जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष होता है, वहाँ पर कौन सा समास होता है? कर्मधारय समास होता है। क्या होता है? कर्मधारय। देखिए इसमें पूर्व पद यानी पहला पद जो होता है वो विशेषण होता है और दूसरा पद यानी उत्तर पद क्या होता है? विशेष होता है। वहाँ पर कर्मधारय समास होता है। उसे कौन सा समास कहते हैं? कर्मधारय। जैसे होता है नील कमल, ठीक है, नील कमल, नील कमल। तो यहाँ पर जो कमल है ये क्या होता है? विशेष होता है। और इसकी विशेषता क्या बताया जा रहा है? नीला है, यानी इसका विशेषण क्या हो जाएगा? नीला हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर नील कमल में कौन सा हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन आ गया है नील कमल में, ठीक है। तो कमल विशेष हो जाएगा, जो नीला है ये क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। और जहाँ पर विशेषण विशेष आता है वहाँ पर कौन सा समास होता है? कर्मधारय समास होता है। अगला क्वेश्चन है मीनाक्षी। मीनाक्षी में कौन सा समास है? देखिए अच्छी मतलब क्या होता है? अच्छी मतलब आँख होता है, ठीक है। और मीन मीन मतलब मछली होता है, यानी यहाँ पर जो उसकी आँखें हैं, ठीक है, वो कैसे हैं? मछली के समान है। तो यहाँ पर ये विशेष हो जाएगा, इसकी विशेषता क्या बताया जा रहा है? उसकी जो आँख है मछली के समान है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सद्भावना, ठीक है। तो सद्भावना में कौन सा समास हो जाएगा? ठीक है, सद्भावना, उसकी जो भावना है कैसी है? सद है, सद मतलब सच्चा है, ठीक है। उसकी भावना कैसे है? सच्चे है। तो भावना की विशेषता बता रही है, ठीक है। तो जहाँ पर विशेषण विशेष आते हैं वहाँ पर कौन सा होता है? कर्मधारय समास होता है। अगला क्वेश्चन है कि आठ कोना, आठ कोना में कौन सा समास है? तो देखिए कोना है लेकिन आठ इसके लगा पहले लगा हुआ है, यानी आठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आठ। तो जहाँ पर संख्यावाचक होता है, क्या होता है? संख्यावाचक। जहाँ पर संख्यावाचक होता है वहाँ पे कौन सा होता है? द्विगु समास होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ संख्यावाचक होता है वहाँ पर द्विगुवाचक होता है, द्विगु समास होता है। अगला देखिए क्वेश्चन है, जैसे त्रिभुवन है, ठीक है, भुवन कितने हैं? त्रि, त्रि मतलब कितना होता है? तीन, तो तीन संख्यावाचक हो जाएगा। कौन सा समास होगा? द्विगु समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पंचामृत, पंचामृत देखिए पंच आ रहा है यानी पाँच आ रहा है, तो कौन सा होगा? द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास भी शेयर करते रहिएगा। प्ले लिस्ट से जितने भी क्वेश्चन हैं, ठीक है, चाहे हिंदी हो चाहे reasoning हो जीएस हो, इसको जरूर देखते रहिएगा। यहाँ से एग्जाम में हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। यूपी स्पेशल वाला जरूर देख लीजिएगा, पुराना वीडियो एग्जाम से पहले का है लेकिन आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, इसी से तो सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। तिरंगा शब्द में कौन सा समास है? तो तिरंगा में देखिए तीन आ रहा है, तीन रंग का, ठीक है। तिरंगा मतलब तीन रंग जिसमें हो, और जिसमें संख्यावाचक होता है वो क्या होता है? द्विगु समास होता है। अगला क्वेश्चन है देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द का सही समास वाला विकल्प पहचानिए। तो सप्त सिंधु, सप्त मतलब क्या होता है? सात, और सिंधु, सिंधु नदी, सिंधु जो क्या होती है? नदी होती है, यानी सात नदियों का जो समूह होता है वहीं से क्या बोलते हैं? ये सप्त सिंधु। देखिए सात सिंधुओं का समूह मत कर दीजिएगा, नहीं गलत हो जाएगा। सात नदियों के समूह को हम सप्त सिंधु कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, ठीक है, कह रहा है दोनों पद क्या हों? प्रधान होता था, जिसमें समुच्चय बोधक अव्यय का लोप कर दिया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो दोनों पद प्रधान होता है उसको द्वंद्व समास कहते हैं। और बीच में समुच्चय बोधक यानी योजक चिन्ह जुड़ा होता है वहाँ पर उसको द्वंद्व समास कहते हैं, जैसे माता पिता, भाई बहन, चोर सिपाही, ठीक है। अगला क्वेश्चन है देखिए कि जिस समास में पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान, दोनों प्रधान होते हैं उसे द्वंद्व समास कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? द्वंद्व समास कहते हैं। अगला क्वेश्चन है रामकृष्ण शब्द में कौन सा समास है? देखिए योजक चिन्ह जुड़ा हुआ है, इसमें द्वंद्व भी है, तो कौन सा होगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अन्न जल, देखिए यहाँ पर योजक चिन्ह जुड़ा हुआ है तो द्वंद्व समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जिस समास में दोनों पद, दोनों पदों के माध्यम से एक, एक विशेष यानी तीसरे अर्थ का बोध होता है, ठीक है, तीसरे अर्थ का बोध होता है वहाँ पर कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास होता है। कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास होता है। परिभाषा भी से कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प चुनिए। चक्र है धर्म जिसके चक्र है अधर्म जिसने चक्र धारण किया है जिसने चक्र है घर में। तो ये देखिए इसका कौन सा सही होगा? चक्र धारण किया है जिसने, अर्थात विष्णु जी, ठीक है, क्या हो जाएगा? चक्र धारण किया है जिसने, क्या हो जाएंगे? विष्णु जी। तो इसमें कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प पहचानिए, ठीक है। तो दशानन, दशानन में क्या होता है? दस है आनंद जिसके, अर्थात रावण, तो कौन सा समास होगा इसमें? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला और लास्ट क्वेश्चन है कि गिरधर में कौन सा समास प्रयुक्त होता है? गिरधर में गिर मतलब क्या होता है? पर्वत, धर मतलब धारण करने वाला, पर्वत को धारण करने वाले कौन थे? अर्थात श्री कृष्ण। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? तीसरा अर्थ निकल रहा तो बहुव्रीहि समास हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? इसका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन बहुत पूछता है कि मुरारी, मुरारी में कौन सा समास होगा? इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। देखिए दोस्तों, यहाँ आपको बताएं कि जो समास होता है छह होता है, कौन कौन होता है इसको जान लीजिए। देखिए एक तो होता है आपका अव्ययीभाव समास। देखिए चाहे अच्छा सा नहीं लिखाएगा क्योंकि वीडियो बना रहे हैं, बहुत गर्मी हो रहा है, ठीक है, इसलिए आपको बोल दे रहे हैं अव्ययीभाव समास। दूसरा होता है तत्पुरुष समास, ठीक है, तीसरा होता है आपका कर्मधारय समास, और उसके बाद चौथा होता है ये द्वंद्व समास, ठीक है, पांचवा होता है द्विगु समास, ठीक है, द्वंद्व द्विगु हो जाएगा। उसके बाद छठवा होता है बहुव्रीहि समास। यही छह समास होते हैं, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।